दोस्तों, हाल ही में tvs ने लॉन्च किया है apache 180 का नया variant tvs Apache RTR 180 race edition। तो आप में से कुछ लोग थे जो इस bike के लिए काफ़ी समय से वेट कर रहे थे कि कब ये bike लॉन्च होगी, तो ये bike लॉन्च कर दी है tvs ने, उनके लिए अच्छी खबर है। तो मैं हूं शुभम और आज की मेरी इस वीडियो में मैं इस bike के बारे में डिटेल में आपसे बात करूंगा और देखते हैं इस bike में क्या नए फीचर्स ऐड किए गए हैं, क्या आपको देखने पर नया मिलता है, और साथ ही मैं इस bike को मैं कंपेयर करूंगा इसके पहले के वेरिएंट apache RTR 180 से। तो चलिए देखते हैं इस bike में आपको कितने चेंजेस नए मिलते हैं comparison में इसके पहले वेरिएंट के। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, इस bike के इंजन में आपको कोई चेंज देखने को नहीं मिलेगा, कोई चेंज इसके इंजन में नहीं किया गया है। चेंज जो आपको देखने पर मिलता है वो इस bike के design और looks में, यानी कि इस bike के looks और design में काफ़ी चेंज किए गए हैं। इसका जो फ्यूल टैंक का कॉल है उसे भी पहले से कहीं ज़्यादा शार्प एज दी गई है और इसके ग्राफिक में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस किए गए हैं। तो ग्राफिक्स 3D लोगो इस पर आ गया है apache 160 की तरह। tvs का जो हॉर्स वाला लोगो है वो भी इस bike पे आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा अगर हम bike के टैंक को देखते हैं तो इस पर जो race edition का लोगो था इस बार उसे भी ज़्यादा ग्लोसी लुक दिया गया है, काफ़ी ज़्यादा वाइब्रेंट कलर दिया गया है। तो ये apache 160 से ही लिया गया है, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा अट्रैक्टिव और स्टाइलिश ही आपको मिलता है। इसका जो लुक है काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और मुझे भी ये देखने में ज़्यादा अच्छा लगता है comparison में apache 160 के race edition के। तो यहाँ आप देख सकते हैं इस पर जो RTR लिखा हुआ है वो भी काफ़ी अच्छा लगता है। तो ये जो लुक था ये कहीं ना कहीं मिस हो गया था apache 160 के race edition वेरिएंट में। तो tvs ने अपनी उस कमी को यहाँ पे पूरा किया है और नए वेरिएंट 180 में आपको ये फीचर दिया है race edition में। तो looks वाइज और ग्राफिक्स में पहले से कहीं ज़्यादा अच्छी आपको ये bike मिलेगी। फ्रंट हेडलैम्प अगर आप देखते हैं नई apache और पहले apache 180 का, तो दोनों को अगर आप कंपेयर करेंगे तो apache 180 race edition में आपको LED DRLs का फीचर मिलता है जो काफ़ी यूनिक और स्पोर्टी लगता है comparison में इसके पहले के वेरिएंट में। तो ये एक प्लस फीचर है 180 race edition के लिए। इसके अलावा bike के ब्रेक्स या फिर सस्पेंशन में कोई चेंज नहीं किया गया है, सेम है जैसा पहले था, एज it is आपको मिलेगा इस नए race edition में। MIG का सस्पेंशन मिलता है रियर में, फ्रंट में मिलते हैं आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन। ब्रेकिंग की अगर बात करता हूं तो एक बड़ा चेंज आपको देखने पर मिलेगा ब्रेकिंग में apache 180 के, कि यहाँ आपको ABS का जो फीचर है वो नहीं मिलेगा। तो ये एक बड़ी और शॉकिंग न्यूज़ है। फिलहाल 180 के race edition वेरिएंट में डुअल डिस्क का ऑप्शन आपको मिलता है, ABS missing है। इंजन जैसा कि मैंने पहले ही कहा है, bike के अंदर सेम इंजन आपको मिलेगा। इंजन परफॉर्मेंस में कोई चेंज आपको नहीं मिलेगा। लगभग 16.5 से 17 bhp की सेम पावर आपको मिलती है। 15.5 Nm का टॉर्क है जो पहले भी मिलता था वही सेम आपको इस bike में भी मिलेगा। तो इंजन के अंदर कोई चेंज नहीं हुआ है, जो स्पीड पहले थी वही स्पीड मिलेगी।
माइलेज में भी कोई चेंज नहीं है। माइलेज भी अभी आपको इसका 35 से 40 किलोमीटर पर लीटर तक का मिल जाता है। तो ओवरऑल अगर bike के बारे में कहें तो इसका design और जो लुक है वो नए apache 160 race edition से ज़्यादा अच्छा है और इसके पहले के वेरिएंट apache 180 से तो कहीं ज़्यादा अच्छी bike आपको लगेगी, ऐसा मेरा मानना है। हो सकता है आप में से कुछ लोग ऐसे हों जिन्हें apache 180 का पहला वेरिएंट मैट वाला ज़्यादा अच्छा लगता हो। जैसे कि अपाची सीरीज़ में तीसरी bike थी जिसे अपाची race edition का लुक दिया गया है। इससे पहले अपाची 200 4V को सबसे पहले लुक दिया गया था, उसके बाद 160 और अब 180। अब इन तीनों के ही race edition वेरिएंट अवेलेबल है। bike के मैं प्राइस की बात करता हूं तो अब इस bike का Ex-showroom प्राइस Delhi का रखा गया है 83,233 रुपये। तो ये लगभग 550 से 600 रुपये ज़्यादा आपको मिलती है ex showroom price wise comparison में apache 180 के पहले वेरिएंट के। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको नई tvs apache RTR 180 का race edition ज़्यादा अच्छा लगा या फिर इसका पहले का वेरिएंट apache 180 ही अच्छा लगता है। और आप अगर इस बात को लेकर कंफ्यूज हैं कि आपको apache 180 race edition खरीदनी चाहिए या फिर इसका 160 वाला race edition वेरिएंट, तो मैं आपको ये बात क्लियर कर देता हूँ। अगर दोस्तों आपका बजट कुछ कम है तो आप 160 ले लीजिए, वो bike भी अच्छी है, कोई इसमें बुराई नहीं है, अच्छा खासा माइलेज और परफॉर्मेंस आपको मिल जाती है comparison में 180 race edition के। दोनों ही bike की जो एग्जॉस्ट नोट की साउंड है वो काफ़ी लाउड है comparison में 4V वाले वेरिएंट के। तो आपके मन में अगर अभी भी कोई और सवाल है इस bike को लेकर या फिर इसके अलावा भी कोई और सवाल है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।